यूक्रेन युद्ध, किम जोंग उन हथियार वार्ता के लिए Putin से मिलेंगे। उत्तर कोरिया के नेता किम जोंग उन इस महीने राष्ट्रपति व्लादिमीर Putin से मिलने के लिए रूस की यात्रा करने की योजना बना रहे हैं। एक अमेरिकी अधिकारी ने बीबीसी के यूएस पार्टनर सीबीएस को बताया है। अधिकारी ने कहा कि दोनों नेता यूक्रेन में अपने युद्ध का समर्थन करने के लिए उत्तर कोरिया द्वारा मास्को को हथियार उपलब्ध कराने की संभावना पर चर्चा करेंगे। बातचीत कहाँ होगी यह स्पष्ट नहीं है। क्रेमलिन के प्रवक्ता के पास उन रिपोर्टों पर कुछ नहीं कहना था, जिन्हें अन्य अमेरिकी मीडिया ने भी प्रसारित किया था। उत्तर कोरिया की ओर से तत्काल कोई टिप्पणी नहीं आई। सूत्रों ने न्यूयॉर्क टाइम्स को बताया कि श्री किम के बख्तरबंद ट्रेन से यात्रा करने की सबसे अधिक संभावना है। यह संभावित बैठक व्हाइट हाउस के उस बयान के बाद हुई है, जिसमें उसने कहा था कि उसके पास नई जानकारी है कि दोनों देशों के बीच हथियारों को लेकर बातचीत सक्रिय रूप से आगे बढ़ रही है। राष्ट्रीय सुरक्षा परिषद के प्रवक्ता जॉन किर्बी ने कहा कि रूस के रक्षा मंत्री सर्गेई शोइगु ने हाल ही में उत्तर कोरिया की यात्रा के दौरान प्योंगयांग को रूस को तोपखाने गोला बारूद बेचने के लिए मनाने की कोशिश की थी। ऐसा माना जाता है कि रूस को 122 मिमी और एक सौ बावन मिमी के गोले की आवश्यकता हो सकती है, क्योंकि इसका स्टॉक कम चल रहा है, लेकिन इसकी गुप्त प्रकृति को देखते हुए उत्तर कोरिया की पूरी तोपखाने सूची निर्धारित करना आसान नहीं है। जुलाई में श्री किम और श्री शोइगु के बीच बैठक में प्रदर्शित हथियारों में ह्वासोंग अंतरमहाद्वीपीय बैलिस्टिक मिसाइल थी, जिसे ठोस प्रणोदक का उपयोग करने वाला देश का पहला आईसीबीएम माना जाता है। यह पहली बार था जब श्री किम ने कोविड महामारी के बाद विदेशी मेहमानों के लिए देश के दरवाजे खोले थे। श्री किर्बी ने कहा, श्री Putin और श्री किम ने अपने द्विपक्षीय सहयोग को बढ़ाने का वचन देते हुए पत्रों का आदान प्रदान किया है। उन्होंने उत्तर के लिए संक्षिप्त नाम का उपयोग करते हुए कहा, हम डीपीआरके से आग्रह करते हैं कि वह रूस के साथ अपनी हथियार वार्ता बंद कर दे और प्योंगयांग द्वारा रूस को हथियार न देने या न बेचने की सार्वजनिक प्रतिबद्धताओं का पालन करे। उन्होंने चेतावनी दी कि अगर उत्तर कोरिया ने रूस को हथियारों की आपूर्ति की तो अमेरिका प्रतिबंध लगाने सहित कार्रवाई करेगा। दोनों नेताओं की आखिरी मुलाकात 2019 में हुई थी, जब श्री किम ट्रेन से रूस के सुदूर पूर्व व्लादिवोस्तोक पहुंचे थे। अधिकारियों ने उनका स्वागत रोटी और नमक की पारंपरिक पेशकश के साथ किया।
यह संभवतः आखिरी बार था जब श्री किम ने विदेश यात्रा की थी। वाशिंगटन और सियोल दोनों में इस बात को लेकर चिंता है कि हथियार सौदे के बदले में उत्तर कोरिया को क्या मिलेगा, जिसके परिणामस्वरूप एशिया में दोनों देशों के बीच सैन्य सहयोग बढ़ सकता है। सोमवार को दक्षिण कोरिया की खुफिया सेवा ने बताया कि श्री शोइगु ने रूस, चीन और उत्तर कोरिया को संयुक्त नौसैनिक अभ्यास आयोजित करने का सुझाव दिया था, जैसा कि अमेरिका, दक्षिण कोरिया और जापान ने किया था। एक और डर यह है कि रूस भविष्य में उत्तर कोरिया को हथियारों की आपूर्ति कर सकता है, ऐसे समय में जब प्योंगयांग को उनकी सबसे ज्यादा जरूरत है। इससे भी अधिक चिंता की बात यह है कि किम जोंग उन श्री Putin से उन्हें उन्नत हथियार प्रौद्योगिकी या ज्ञान प्रदान करने के लिए कह सकते हैं, ताकि उन्हें अपने परमाणु हथियार कार्यक्रम में सफलता हासिल करने में मदद मिल सके। उत्तर कोरिया ने हाइपरसोनिक मिसाइलों का भी परीक्षण किया है, जो रडार की पकड़ से बचने के लिए ध्वनि की गति से कई गुना अधिक और कम ऊंचाई पर उड़ सकती है। साथ ही पनडुब्बियों से लॉन्च की गई अन्य मिसाइलों का भी। हालांकि कोई सौदा रणनीतिक से अधिक लेन देन वाला हो सकता है। फिलहाल रूस को हथियारों की जरूरत है और स्वीकृत भुखमरी से जूझ रहे उत्तर कोरिया को धन और भोजन की जरूरत है। न्यूयॉर्क टाइम्स ने बताया कि श्री किम और श्री Putin के बीच बैठक रूस के पूर्वी तट पर बंदरगाह शहर व्लादिवोस्तोक में हो सकती है। अखबार के राजनयिक संवाददाता एडवर्ड वोंग ने बीबीसी न्यूज़ चैनल को बताया कि उत्तर कोरियाई अधिकारियों की एक अग्रिम टीम ने पिछले महीने के अंत में व्लादिवोस्तोक और मॉस्को की यात्रा की थी। श्री वोंग ने कहा, उनमें सुरक्षा अधिकारी शामिल थे जो नेतृत्व की यात्रा से जुड़े प्रोटोकॉल से निपटते हैं, इसलिए यह इस पर नजर रखने वाले अधिकारियों के लिए एक मजबूत संकेत था। प्योंगयांग और मॉस्को दोनों ने पहले इस बात से इनकार किया है कि उत्तर यूक्रेन में युद्ध में उपयोग के लिए रूस को हथियारों की आपूर्ति कर रहा है। जॉन एवरार्ड, जिन्होंने 2006 और 2008 के बीच उत्तर कोरिया में ब्रिटेन के राजदूत के रूप में कार्य किया था, ने बीबीसी को बताया कि संभावित यात्रा के बारे में प्रचार एक मजबूत कारण है कि अब यात्रा होने की संभावना नहीं है, क्योंकि श्री किम अपने बारे में पूरी तरह से पागल है। व्यक्तिगत सुरक्षा। उत्तर कोरिया के पास उन हथियारों का भंडार है जिनकी मॉस्को को जरूरत है और जो सोवियत युग के सैन्य उपकरणों के साथ काम करेंगे। हालांकि श्री एवरार्ड ने कहा कि हथियार बहुत खराब स्थिति में थे।
2019 में व्लादिवोस्तोक बैठक के बाद श्री Putin ने कहा कि श्री किम को अपने परमाणु कार्यक्रम को छोड़ने के लिए सुरक्षा गारंटी की आवश्यकता होगी। यह बैठक श्री किम और तत्कालीन अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप के बीच वियतनाम में शिखर सम्मेलन के कुछ ही महीनों बाद हुई थी, जो कोरियाई प्रायद्वीप को परमाणु निरस्त्रीकरण पर प्रगति करने में विफल रही थी।